हेलो एवरीवन, मेरा नाम है गौरव और आज हम करेंगे एक्सरसाइज 3.3 का क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड पार्ट। तो इसके टोटल सिक्स पार्ट हैं, बाकी पार्ट्स का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, अगर आपको बाकी पार्ट देखने हैं तो वहाँ पे लिंक पे क्लिक करके आप देख सकते हो। तो इसमें हम सिर्फ थर्ड पार्ट करेंगे। तो देखो इसमें क्या कह रही है, solve the following pair of linear equation by substitution method. तो हमें दो लीनियर इक्वेशन दे रखी है, अब हमें इन इक्वेशन को सोल्व करना है कौन से मेथड को यूज करके, substitution method को यूज करके। तो आपको पता है substitution method क्या होता है। इस पहली इक्वेशन में से हम किसी भी वेरिएबल की वैल्यू निकालेंगे और उसको सेकंड में पुट करेंगे तो हमारे एक्स और वाई की वैल्यू आ जाएगी। तो देखो कैसे करेंगे, हमें दे रखी है फर्स्ट इक्वेशन, अब हमें दे रखी है फर्स्ट इक्वेशन तो हमने लिख ली यहाँ पे। अब इस इक्वेशन में से हम कोई भी वैल्यू निकाल सकते हैं, या तो एक्स की निकाल लो या वाई की निकाल लो। तो मान के चलो जैसे हम निकालते हैं, आसान किसकी रहती है, जैसे हम वाई की निकाल लेते हैं क्योंकि वाई थोड़ा सिंपल दिख रहा है। तो वाई को हम राइट साइड ले जाएँगे तो three x is equal to, इधर माइनस वाई था तो उधर जाके प्लस हो जाएगा। अब देखो हमें वाई की वैल्यू निकालनी है तो इक्वल टू के राइट साइड हमेशा सिर्फ वाई ही बचेगा। तो हम क्या करेंगे, थ्री को लेफ्ट साइड भेज देंगे, तो ये क्या बन जाएगा, three x minus three is equal to y. तो वाई की वैल्यू क्या आई, y is equal to three x minus three. तो हम इस वैल्यू को सेकंड इक्वेशन के अंदर पुट करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, इस इक्वेशन में जहां भी आपको y दिख रहा है वहां पे हम three x minus three put करेंगे। तो पुट करते हैं जहां भी y दिख रहा है वहां पे। अब थ्री और y मल्टीप्लाई में है तो ये थ्री एक्स माइनस थ्री से मल्टीप्लाई में आ जाएगा। आया यहाँ तक समझ। इस इक्वेशन में जहां भी y दिख रहा था हमने ये वाली वैल्यू पुट कर दी, और ये वैल्यू कहां से निकाली हमने, फर्स्ट इक्वेशन से। तो सोल्व करते हैं, नाइन एक्स, अब ये थ्री पहले इस थ्री एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो three into three minus nine x आ गया। अब ये थ्री वापस इस माइनस थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो minus three into minus three plus nine equal to nine, ठीक है। तो एक प्लस नाइन एक्स है, एक माइनस नाइन एक्स है, तो कट गई है। तो ये क्या बचा, nine is equal to nine. तो ये तो ट्रू है क्योंकि नाइन सिर्फ नाइन के ही इक्वल होता है। तो देखो हमें इसमें से ना तो एक्स की वैल्यू निकली ना वाई की वैल्यू निकली। तो जब भी आपका ये केस हो जाए ना, तो आप उसमें सिंपल एक बताता हूं मैं। तो जब भी आपका ऐसा केस आ जाए कि किसी की भी वैल्यू ना निकले तो हम क्या लिख देंगे, हम लिख देंगे एक लाइन लिख देंगे और क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। These equations have infinite solution. Infinite का मतलब कि इतने सॉल्यूशन है कि हम गिन ही नहीं सकते। इस क्वेश्चन के इतने आंसर है कि हम गिन ही नहीं सकते। एक दो आंसर होता तो हम निकाल देते, लेकिन इसके तो इतने है ना कि हम गिन नहीं सकते क्योंकि इनफाइनाइट है। इनफाइनाइट का मीनिंग यही होता है कि हम काउंट ही नहीं कर सकते। तो हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, बस इतना ही तो करना था हमें। हमें अगर किसी वेरिएबल की वैल्यू ना आए तो हम इनफाइनाइट सॉल्यूशन लिख के क्वेश्चन को कंप्लीट कर देंगे। आया सभी को समझ? तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन कब बनते हैं, एक और मैं थोड़ा टिप बता देता हूँ आपको। वैसे ये इस क्वेश्चन के अंदर नहीं करना, बस समझाने के लिए बता रहा हूँ।
तो इनफाइनाइट हमेशा उसी इक्वेशन के आते हैं जो कोइंसिडेंट हो। कोइंसिडेंट का मतलब क्या होता है, मान लो इन इक्वेशन का हम ग्राफ बनाते हैं, जैसे हमने 3.2 में बनाए ना ग्राफ इक्वेशंस के, तो मान लो इनका एक ग्राफ बनाते तो कैसे आता, कोइंसिडेंट। मान लो इस इक्वेशन की ये लाइन बनती है तो इसकी कैसे बनेगी, सेम इसी लाइन के ऊपर बनेगी। आया समझ? तो अगर एक ही लाइन के ऊपर दूसरी लाइन बन जाए तो उसको कोइंसिडेंट बोलते हैं। तो सॉल्यूशन वो होते हैं जो एक लाइन दूसरी लाइन को कितनी बार टच कर रही है, तो ये तो इसके ऊपर ही है, तो ये कितनी बार टच कर रहा है, इनफाइनाइट बार, कि हम काउंट ही नहीं कर सकते, इस पॉइंट पे भी टच कर रहा है, इस पे भी, इस पे भी, इतने पॉइंट है इस पे, तो हम काउंट नहीं कर सकते, तो इसका मतलब क्या है, इनफाइनाइट सॉल्यूशन। बाकी आपको ये ग्राफ ड्रॉ करके नहीं दिखाना है एग्जाम में, सिर्फ ये वेरिएबल की वैल्यू निकालो, सेकंड के अंदर पुट करो, क्वेश्चन कंप्लीट। तो अगर आपको ये सॉल्यूशन समझ आया, क्योंकि मैंने बहुत ही इजी तरीके से बताया आपको, अगर आपको समझ आया तो आप इस वीडियो को प्लीज लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये क्वेश्चन अच्छे से समझ आए। और आप मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें क्योंकि मैं इस टाइप के इजी सॉल्यूशन लाता रहता हूँ और मैं पूरे NCERT को कवर करूंगा। और आपको ये सॉल्यूशन कैसा लगा आप प्लीज कमेंट करके बताएं। Thank you.